कांग्रेस नेता Rahul Gandhi और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की मुश्किलें बढ़ सकती है। दोनों नेताओं के खिलाफ Delhi High Court में जनहित याचिका दायर की गई है। इस याचिका में इन पर झूठ बोलने का आरोप लगाया गया है। इस याचिका में कहा गया है कि इन दोनों ने केंद्र सरकार की ओर से 5 से 10 उद्योगपति के 8 लाख करोड़ रुपए के कर्ज माफ करने के मामले में झूठे और भ्रामक बयान दिए हैं। याचिका में दो मीडिया समूह के इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म से इनके कथित झूठे भ्रामक बयानों को हटाने के लिए मांग की गई है। याचिका में इस मामले में सीबीआई से शिकायत दर्ज कर मामले की छानबीन करने के लिए निर्देश देने की मांग की गई है। इसमें कहा गया है कि दोनों नेताओं पर कथित झूठे और भ्रामक बयान देने के लिए मुकदमा चलाने का निर्देश दिया जाए, क्योंकि ये भारत की छवि और विश्वसनीयता को नुकसान पहुंचाने के मकसद से दिए गए थे। इसमें याचिकाकर्ता का नाम सुरजीत सिंह यादव बताया जा रहा है, जिन्होंने एडवोकेट प्रतिभा सिन्हा के जरिए अपनी याचिका डाली है, जिसमें कहा गया है कि इन भ्रामक और झूठी खबरों ने केंद्र सरकार की छवि और विश्वसनीयता को नुकसान पहुंचाया है। याचिकाकर्ता ने कहा है कि इन राजनेताओं के कथित भ्रामक बयानों और झूठी खबरों ने जानबूझकर याचिकाकर्ता समेत आम लोगों के मन में केंद्र सरकार की छवि को चोट पहुंचाने का काम किया है। आपको बता दें कि यह याचिका ऐसे वक्त में डाली गई है जब Rahul Gandhi पहले से ही Modi Surname मामले में मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। बीते 23 मार्च को सूरत की सेशन कोर्ट ने Rahul Gandhi को धारा 500 के तहत इस केस में 2 साल की सजा सुनाई थी। सजा के ऐलान के साथ ही Rahul Gandhi की संसद सदस्यता रद्द हो गई। वहीं उन्हें अपना दिल्ली का सरकारी बंगला भी खाली करना पड़ा था। इसके बाद कांग्रेस नेता ने अदालत से सजा पर रोक लगाए जाने के लिए गुहार लगाई थी, लेकिन कोर्ट ने राहत देने से इनकार कर दिया था। सूरत कोर्ट से जब राहत नहीं मिली तो Rahul Gandhi Modi Surname मानहानि केस में Gujarat High Court पहुंचे थे। राहुल की ओर से सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी ने अपनी दलीलों में कहा था कि Rahul Gandhi ने मर्डर नहीं किया है। अगर उनकी सजा पर रोक नहीं लगाई गई तो ये 8 साल तक चुनाव नहीं लड़ सकेंगे। सिंघवी का कहना था कि सियासत में एक हफ्ते का वक्त भी काफी लंबा माना जाता है। राहुल ने कोई गंभीर अपराध किया नहीं है। Modi Surname तो कई जातियों और समुदायों में देखा जाता है। ऐसे में शिकायतकर्ता ने कैसे मान लिया कि राहुल ने उनके बारे में ही बात की है। वहीं दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal को शराब घोटाले के मामले में सीबीआई ने तलब किया था। उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया गया था। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को शेयर, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।